यह है class ten Bihar board Bharti Bhawan के बुक से लिया गया है। यह है samantar shreni प्रश्नावली 4b। इसमें मैं आपको बताऊंगा क्वेश्चन नंबर 8 का solution बहुत ही इजी तरीके से और आपको फुल एचडी में और समझ में भी आएगा। जैसा कि आप स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर 8 देख रहे हैं, वह है class 10 Bharti Bhawan दास गुप्ता प्रसाद ठाकुर के द्वारा जो लिखा गया है samantar shreni का प्रश्नावली 4 के बी, फोर के बी का और भी क्वेश्चन का मैं आंसर मतलब solution करके बता दिया हूं अपने चैनल पर। आई बटन में मिल लिंक मिलेगा या फिर आप अपना व्हाट्सअप नंबर के साथ नीचे कमेंट करेंगे तो मैं आपको कांटेक्ट करके आपको लिंक दे दूंगा। ठीक है, चलिए मैं क्वेश्चन प्रश्नावली 4 के बी का 8 नंबर क्वेश्चन बताता हूं कि किसी श्रेणी के n पदों का योगफल two n square plus three n है, क्या वह श्रेणी समांतर है? यदि हाँ तो श्रेणी लिखना है। देखिए क्वेश्चन क्या करा है कि n पदों का योगफल मतलब एस एन का मान जो हमारा दिया हुआ है two n square plus three n है। अब क्वेश्चन कह रहा है कि ये जो एस एन का मान जो दिया हुआ है योगफल, क्या यह श्रेणी समांतर में है, मतलब क्या यह एपी में है? यदि है तो एपी का मान लिखते चलिए, चार पांच मान आपको बताना है तो श्रेणी लिख देना है। क्वेश्चन आपको समझ में आ गया। आंसर यहां से आप देख सकते हैं कि यहाँ एस एन बराबर जो क्वेश्चन फॉर्मूला जो दिया हुआ था, मतलब एस एन का जो मान दिया हुआ था एस एन बराबर two n square plus three n है। तो हम क्या करेंगे, एन का मान यहाँ पर रखते हुए चलेंगे। एन का मान एक बार एक रखेंगे तो हमारा एस एन एस पहला निकल कर आएगा, मतलब एस फर्स्ट निकलेगा। और ये जो एस फर्स्ट होगा वही हमारा टी फर्स्ट यानी प्रथम एपी का पहला पद निकल कर होगा। ठीक है, तो एक रख दिए तो निकल कर आ गया। चलिए तब जहां जहां पर आप एन देख रहे हैं वहां पर आपको एक रखना है। तो देखिए हम आपको कलम लेकर के अच्छी तरह से समझा दें, क्योंकि मेरे चैनल पर आप आए और समझ में ना आया तो ऐसा हो नहीं सकता। एक रखेंगे तो टू को टू तो ठीक है, एक का स्क्वायर करेंगे तो एक ही होगा, तो two into one square plus में थ्री इंटू वन, ठीक है। तो टू को वन से गुना करेंगे तो टू होगा और थ्री को वन से गुना करेंगे तो थ्री होगा। टू प्लस थ्री कितना आएगा, पांच। तो ये हमारा एपी का प्रथम पद है। ठीक है, अब हम दूसरा का निकालेंगे तो आपको समझना होगा कि जहां जहां पर एन स्क्वायर जो आप देख रहे हैं वहां पर टू रखना, तो टू गुने टू का स्क्वायर प्लस में थ्री गुने टू, तो टू तो ठीक है, दो और दो का स्क्वायर करेंगे तो कितना हो जाएगा चार, और चार को जैसे ही हम दो से गुना करेंगे तो आठ हो जाएगा, तो आठ और तीन दूना छः, आठ छः चौदह। अब देखिए दूसरा का टर्म हमको निकालने के लिए क्या करना पड़ता है, इसमें से हम इसको घटाते हैं तब हमें दूसरा का टर्म यानी डी निकलता है। तो यहाँ पर ये एस टू का मान है, तो डी निकाल मतलब एक तरह से सेकेंड टर्म निकालना है हमें, सेकेंड टर्म यहाँ पर निकालना है बल्कि डी नहीं। तो चौदह में से पांच को घटाएंगे तो नौ आएगा। इसी तरह से हम एन का जगह हम तीन रख लेते हैं, तो चलिए तीन रखते तो तीन का स्क्वायर, तो तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ, नौ को दो से गुना करेंगे तो अठारह और तीन तिहाई नौ, अठारह नौ कितना हो जाएगा सत्ताईस। उसी तरह से एस फोर निकालेंगे तो चार का स्क्वायर सोलह दूना बत्तीस और तीन चौका बारह, चौवालीस हो गया।
ये तो हमारा एस एन का मान निकल कर आया है। अब हम आपको बता दें कि एस एन का मान निकाल लिए हैं। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा था कि क्या हुआ श्रेणी समांतर में है, यदि हाँ तो श्रेणी लिखना है। तो चलिए पहला ए एक हमारा निकल कर आ गया है, चौदह में से पांच को हटाएंगे तो नौ आएगा। इस तरह से हम यहाँ पर निकालेंगे। फॉर्मूला होता है टी एन बराबर S N minus S N, मतलब सेकेंड एस एन में से फर्स्ट एस एन को घटाइए या <clears throat> थर्ड में से सेकेंड या फोर्थ में से थर्ड को। तो हम क्या करेंगे, S two minus S one किए तो एस टू का मान हमारा कितना है चौदह है और एस वन का मान हमारा पाँच है। चौदह में से पाँच घटाए तो नौ आया। उसी तरह से <clears throat> टी थ्री की निकालना है। अब आप कहिएगा कि सर टी टू निकाले टी वन का है नहीं निकाले, तो हम टी वन बाद में निकालेंगे, आपको समझना है यहाँ पर है। तो S two minus S one, चौदह में से पाँच गया तो नौ, ठीक है। <clears throat> उसी तरह से टी थ्री निकालना है तो S three minus S two, सत्ताईस में से चौदह जाएगा तो कितना हो जाएगा, सत्ताईस में से चौदह जाएगा तो तेरह। उसी तरह से टी फोर निकालना है तो S four minus S three, चौवालीस में से हम सत्ताईस को घटाएंगे तो सत्रह हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि चौदह में सात गया सात, तीन में से दो गया एक। अब आप कहिएगा कि सर <clears throat> टी वन कहाँ है, तो टी वन जो है ना वह एस वन के मान के बराबर होता है। तो यहाँ पर टी वन जो होगा वह एस वन का जितना मान था, पहला मान था, वही हमारा टी वन का मान हो जाएगा। तो टी वन का मान निकल कर आ गया, T two, T three, T four, ये चारों मान हमारे निकल कर आ गया। इसीलिए टी वन बराबर पाँच है, तो हम इसमें क्या करेंगे, जोड़ते चलेंगे। पाँच है तो दूसरा का कितना हो जाएगा, नौ हो जाएगा, तीसरा का तेरह हो जाएगा, चौथा का सत्रह हो जाएगा। अंतर देख लीजिए समान है, नौ में से पाँच गया तो चार, तेरह में से नौ गया तो चार, सत्रह में से तेरह गया तो चार, इक्कीस में सत्रह गया तो चार, अंतर समान है। तो हाँ ये एपी में है। और अभिष्ट श्रेणी हम यहाँ पर जो दिया गया था वो अभिष्ट श्रेणी भी हम यहाँ पर आपको लिख करके दे दिए। यही आपका क्वेश्चन नंबर एट का आंसर था। Class ten Bihar board Bharti Bhawan के बुक से लिया गया था। samantar shreni दास गुप्ता प्रसाद ठाकुर के द्वारा लिखा गया था। प्रश्नावली फोर के बी का ये क्वेश्चन था और इसका मैं सॉल्यूशन करके आपको बता दिया हूँ। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप बेझक आप नीचे अपना व्हाट्सअप नंबर कमेंट करेंगे, आपको कांटेक्ट करेंगे। आपको कोई भी सवाल पूछना हो तो रात के आठ बजे के बाद आप कॉल करेंगे, ठीक है। आप लोग अपना व्हाट्सअप नंबर जरूर कमेंट कीजिएगा। कोई भी प्रॉब्लम हो तो क्वेश्चन लिखिएगा, कोई मिस्टेक हो तो भी बताइएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।